A very warm welcome to Study IQ, my dear friends. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you all are doing good. आज 22 November 2021 के इस लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे टेबल के ऊपर हैं चार इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। फाइनेंशियल न्यूज़ को एनालाइज करेंगे, फिर आपके लिए कुछ हेडलाइंस हैं, एक एमसीक्यू हैं। प्लीज़ मेक श्योर कि आप इस लेक्चर को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो गुड न्यूज़ ये है कि study iq की टीम ने मिलकर एक complete online smart course design किया है। स्मार्ट कोर्स की मदद से आप घर बैठे यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं। इस कोर्स के साथ जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन जैसे कि कोर्स के features, subjects, price, demo videos आप देखना चाहते हैं, सारी इंफॉर्मेशन आपको हमारी वेबसाइट study I Q dot com या फिर हमारे मोबाइल ऐप के ऊपर से मिल जाएगी। तो आज ही गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, study iq के मोबाइल ऐप को डाउनलोड करें and go through this online smart course. आज का पहला आर्टिकल है शिफ्टिंग द पाइल। एनुअल यानी कि साल में एक बार होने वाला स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 रिलीज किया गया, अवार्ड्स दिए गए। Prelims एग्जामिनेशन में आपको यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि स्वच्छ सर्वेक्षण किस मंत्रालय के द्वारा कंडक्ट किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो इसका आंसर है ministry of housing and urban affairs. ये एक महीने तक चलने वाला एक सर्वे है। इसमें 4320 सिटीज को सर्वे किया गया, 4 करोड़ 20 लाख से भी ज्यादा लोगों से फीडबैक लिया गया। बड़े-बड़े जो मेजरमेंट्स हैं उसमें से एक है garbage disposal, open defecation free ratings, functionality and maintenance of community toilets, और फोर्थ है safe management of faecal sludge. इसके आधार पर और कुछ दूसरे भी ऐसे मेजरमेंट्स हैं, इनके आधार पर स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 में हमारे देश का क्लीनेस्ट सिटी इंदौर है। Indore is located in which state? Madhya Pradesh. Madhya Pradesh के कैपिटल का नाम क्या है बताइए कमेंट सेक्शन में, ये आपके लिए एक क्वेश्चन है। इंदौर की खास बात यह है कि ये फिफ्थ ईयर ऐसा है, पांचवी बार इंदौर जो है वो हमारे देश का नंबर 1 क्लीनेस्ट सिटी साबित हुआ है। नंबर 2 पर है गुजरात का सूरत और नंबर 3 पर है विजयवाड़ा। राज्यों की बात करें तो छत्तीसगढ़ जो है वो जिस राज्य में 100 से भी ज़्यादा अर्बन लोकल बॉडीज हैं तो ऐसे राज्यों में तीसरी बार छत्तीसगढ़ नंबर 1 पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वाराणसी, वो गंगा सिटी कैटेगरी में क्लीनेस्ट सिटी आया है वाराणसी।
Survekshan awards have a wide range of categories. जैसे मैंने आपको बताया कि चार जो मैंने बड़े बड़े पॉइंट्स आपको बताए, इसके अलावा भी दूसरी कैटेगरीज भी इस सर्वेक्षण में मापी जाती हैं। और दूसरे कुछ जैसे कि states with over hundred urban local bodies, तो इसमें सेकंड नंबर पर आया, फर्स्ट नंबर पर तो हमने देखा छत्तीसगढ़ है, सेकंड नंबर पर है महाराष्ट्र, उसके बाद है मध्य प्रदेश, वो थर्ड नंबर पर है। इसी प्रकार से कुछ ऐसे स्टेट्स जो सौ से कम अर्बन लोकल बॉडीज़ की कैटेगरी में देखें तो झारखंड नंबर वन है। ये इन्फॉर्मेशन, सारी इन्फॉर्मेशन आपको याद नहीं रखनी है। हाँ, लेट्स से कि अगर आप महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं और आप महाराष्ट्र की जो एमपीएससी है, महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन की exam दे रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि स्वच्छ सर्वेक्षण में hundred plus urban local bodies वाले कैटेगरी में महाराष्ट्र का नंबर टू है। अगर आप मध्य प्रदेश से हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपके स्टेट का नंबर थ्री है। अगर आप झारखंड से हैं तो आपको पता होना चाहिए कि सौ से कम यूएलबीज यानी कि अर्बन लोकल बॉडीज कैटेगरी में झारखंड आपका राज्य जो है वो नंबर वन पोजीशन पर है। तो ये कुछ चीज़ें जो है वो आप अपने अपने स्टेट या फिर सिटी के हिसाब से देख लीजिएगा। अगर आप ऐसे शहर में रहते हैं जो गंगा नदी के किनारे हैं तो आपको पता होना चाहिए नंबर वन कौन सा है और आपका राज्य जो है, आपके आपका जो सिटी है वो किस राज्य में है और उसका रैंक क्या है। ये कुछ इन्फॉर्मेशन आपको खुद कलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। Indore, Surat, Navi Mumbai, New Delhi municipal council, Tirupati categorised as Divya, ये प्लेटिनियम कैटेगरी में आए हैं। अब ये जो रैंकिंग है इसके दो बड़े पर्पस हैं, दो बड़े इसके हेतु हैं। First one is publicity boost. जिस राज्य का, जिस शहर का नाम अलग अलग कैटेगरीज में नंबर वन पर आता है तो डेफिनेटली उस पर्टिकुलर सिटी को, जैसे कि हम बात करें इंदौर की, तो इंदौर जो है वो देश का क्लीनेस्ट है, तो वहाँ पर एक वहाँ के लोगों के लिए भी एक मोटिवेशन होगा। रियल एस्टेट और इन सारी चीज़ों की कॉमर्शियल प्रॉपर्टीज़ की प्राइस देखें तो उसमें भी एक एडिशन होगा। टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा कि हमारा शहर जो है वो क्लीनेस्ट है, तो वो राज्य जो है टूरिज्म की बात, जब टूरिज्म की एडवर्टीजमेंट करेगा तो इंदौर के बारे में लिखेगा। गुजरात जो है वो सूरत के बारे में लिखेगा कि सेकंड नंबर का क्लीनेस्ट है। बिजनेस को इन्वाइट करने के लिए भी ये काम आएगा, तो इसके कुछ बेनिफिट्स तो डेफिनेटली हैं। दूसरा जो पर्पस है that is motivation for other states, other cities. दूसरे राज्यों को भी एक हेल्थी कंपटीशन मिलेगी और ओवरऑल फ़ायदा होगा तो वो हमारे देश का ही होगा कि देश के बहुत सारे सिटीज़ जो हैं वो एक दूसरे के साथ हेल्थी हेल्थी कंपटीशन कर रहे हैं कि हम क्लीनलीनेस में और ज़्यादा आगे बढ़े।
ये फिफ्थ एडिशन था 2016 में इसका फर्स्ट एडिशन लॉन्च किया गया और तब से देखा इंदौर और सूरत जैसे कुछ शहर हैं वो हमेशा टॉप में रहे हैं। अब हमें कुछ प्रश्न भी इस सर्वेक्षण को पूछने चाहिए या फिर इस सर्वेक्षण को लेकर कुछ प्रश्न हमारे दिमाग में होने चाहिए। नंबर वन इज कि ये कुछ जो सिटीज़ हैं वो हर बार number one, number two, number three, number four की पोजीशन में या टॉप टेन में आ रहे हैं, तो क्या इन शहरों में कोई ऐसी खास बात है? क्या इन शहरों का कल्चर अब ऐसा बन चुका है कि यहाँ के लोग जो हैं वो क्लीनलीनेस को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मानने लगे हैं? Question number one. Question number two, क्या इन शहरों को राज्य सरकारों से राइट टाइम पर सही मात्रा में फंड मिल जाता है, और फंड मिलने के बाद क्या ये सिटी एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो फंड का सही इस्तेमाल कर रहा है और इसके रिजल्ट्स हमें सामने आ रहे हैं? क्या ये एक रीज़न है? इसका स्ट्रक्चर कैसा है, कौन सी टेक्नोलॉजी वो यूज़ कर रहे हैं, कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से इंदौर, सूरत एक्सेट्रा जैसे शहर जो हैं वो हमेशा टॉप चार्ट में रहे हैं। इसी के साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को मिलकर ये मेक श्योर करना होगा कि हम और अच्छा क्वालिटेटिव एनालिसिस करें चीज़ों का, चीज़ों को समझने के लिए you know जो जो मेजरमेंट्स रखे जाते हैं वो समझने के लिए इजी हो, लोगों को भी पता चले। और मैं तो ये कहूँगा कि शहर के साथ साथ माइक्रो एनालिसिस भी किया जाए कि इंदौर में कौन सा सबसे क्लीनेस्ट एरिया है और कौन सा सबसे इन टर्म्स ऑफ क्लीनलीनेस सबसे लो कैटेगरी में कौन सा रीजन है, क्या उस रीजन को भी हम क्लीनेस्ट रीजन के मुकाबले कर सकते हैं। फिर अब हमारे जो शहर हैं जैसे कि इंदौर भारत का सबसे क्लीन है, तो दुनिया का सबसे क्लीन सिटी कौन सा है, क्या हम उसके साथ कॉम्पीट कर पाएंगे? क्या उनको कुछ एरियाज में हम बीट कर रहे हैं, क्या कुछ एरियाज में वो हमें बीट कर रहे हैं? तो अब हमें नेशन से फिर रीजन, रीजन से फिर ग्लोबल कंपटीशन में भी उतरना चाहिए। और क्लीनलीनेस जो है वो हमेशा से भारत के कल्चर का पार्ट रहा है, एटलीस्ट इन बुक्स। हमारे लोगों की एक आदत है, हम हमारा घर जो है वो क्लीन रखते हैं, लेकिन हमारी जो सड़कें हैं, हमारी जो स्ट्रीट्स हैं, उसको हम एक ओपन डस्टबिन के तौर पर देखते हैं। टूरिज़्म की बात करें तो महिलाओं के लिए सबसे बड़ा जो इश्यू मैंने पर्सनली देखा है वो ये है कि जब आप बाहर घूमने के लिए जाते हैं या फिर नज़दीक के किसी टाउन या फिर शहर या फिर विलेज में गए तो वहाँ पर आपको क्लीन टॉयलेट का एक्सेस महिलाओं को नहीं मिलता है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर अगर हम फोकस करें, क्लीनलीनेस के ऊपर फोकस करें, तो सबसे बड़ी चीज़ जो हमें हासिल होगी वो हेल्थ तो होगी ही, हेल्थ इज़ नंबर वन. हेल्थ के साथ साथ इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो टूरिज्म में भारत को बहुत बड़ा फायदा होगा, लाखों करोड़ों अरबों रुपए का फायदा होगा। सिंगापुर जैसा एक छोटा सा सिटी स्टेट भारत से ज़्यादा टूरिस्ट अट्रैक्ट करता है हर साल, तो ये भारत के लिए एक सोचने वाली बात है कि हमारे देश में इतनी सारी पुरानी इमारतें हैं, इतनी सारी हिस्टोरिक प्लेसेस हैं, यूनेस्को की कितनी सारी साइट्स हैं, कितने सारे ऐसे लेक्स हैं। हमारे देश में डेजर्ट, माउंटेन डेजर्ट भी हैं, cold mountain desert, I am talking about Leh Ladakh. हमारे देश में हॉट डेजर्ट भी हैं जैसे कि थार डेजर्ट। हमारे देश में वाइट डेजर्ट हैं जैसे कि कच्छ का डेजर्ट, 7500 किलोमीटर प्लस लंबी कोस्ट लाइन है। सिर्फ गोवा नहीं, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तो कितने सारे अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, तो ऐसे कितने सारे राज्य हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं जिसमें दीव दमन भी आ गए। तो इनको हम कोस्टल टूरिज्म स्पॉट्स के तौर पर डेवलप कर सकते हैं। माउंटेन की बात करें तो स्नो कैप्ड माउंटेन्स हैं जैसे कि हिमालयन माउंटेन्स। हमारे देश में प्लेन्स हैं, खुला मैदानी इलाका है, नदियों वाला इलाका है, ऐसे पहाड़ हैं जहां पर आपको ग्रीनरी देखने को मिलेगी, वाटरफॉल्स है, कितनी सारी चीज़ें हैं जिसको हम मार्केटिंग के तौर पर, जिनको हम मार्केटिंग के तौर पर दुनिया के सामने प्लेटफॉर्म पर रख सकते हैं। लेकिन क्लीनलीनेस, सेफ्टी, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आज भी दुनिया के बहुत सारे टूरिस्ट जो हैं वो भारत आना पसंद नहीं करते हैं। तो कितनी सारी जॉब्स जनरेट हो सकती हैं, न जाने क्या क्या हम कर सकते हैं। हमारे यहाँ पर कितने सारे जंगल्स हैं जहाँ पर आपको टाइगर्स देखने को मिलेंगे, लेपर्ड्स देखने को मिलेंगे, दुनिया के शायद सबसे कलरफुल बर्ड्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अफ्रीका के बाद दुनिया का सिर्फ एक ही ऐसा पोर्शन है, सासनगीर, जो गुजरात में है, उसका जंगल है जहाँ पर आपको एशियाटिक लायंस देखने को मिलेंगे। तो I can go on and on, half an hour <laughs> इसके ऊपर हम बातचीत कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारा पोटेंशियल है। It's like like, आप सोने की ढेर पर बैठे हैं लेकिन आपके हाथ में भीख का कटोरा है, ऐसी सिचुएशन है हमारे देश की as far as tourism is concerned. तो this are the things that we need to work on. तो स्वच्छता सिर्फ ऐसा दिखाने के लिए नहीं है। फिल्म की शूटिंग्स, फिल्म की शूटिंग्स करने के लिए स्विट्ज़रलैंड जाते हैं, आल्प्स माउंटेन ऑस्ट्रेलिया में जाते हैं, आप beg your pardon, Austria, not Australia, Austria जो यूरोप का एक देश है जहाँ पर आल्प्स माउंटेन है और वहाँ पर बहुत सारे फिल्मों की अब शूटिंग होने लगी है। फॉर एग्जांपल टाइगर जिंदा है कि बहुत सारे सीन्स वहाँ पर शॉट किए गए थे। तो उतने ही खूबसूरत पहाड़ हमारे कश्मीर में भी हैं, लेकिन सेफ्टी और ये सारी चीज़ों की सिक्योरिटी, सेफ्टी, क्लीनलीनेस एक्सेट्रा की वजह से हमारे ही देश के फिल्म मेकर्स जो हैं वो दूसरे देश जाना पसंद करते हैं। तो this are some big pictures, this are some big points जिससे आप समझ सकते हैं कि स्वच्छता अगर मेंटेन की जाए, हम सब करें, क्योंकि सरकार कितने भी योजनाएं लॉन्च करें, अगर हम उनको सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर कुछ नहीं हो पाएगा। लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए check out my Telegram channel, you can follow me on Facebook as well. On the brink, the Hindu का ये आर्टिकल है। हम बात कर रहे हैं दो देशों के बारे में, एक है रशिया और दूसरा है यूक्रेन। तो चलिए सबसे पहले तो इन दो देशों को हम लोकेट कर लेते हैं। आज हम इस पर्टिकुलर टॉपिक को डिस्कस क्यों कर ले, because this two countries are on the brink of an open conflict, कि इन दोनों देशों के बीच में एक फुल फ्लेज वॉर कभी भी स्टार्ट हो सकता है, कभी भी स्टार्ट हो सकता है। अब पता चल जाएगा कि ऐसी सिचुएशन यहाँ पर क्यों आई है। तो चलिए सबसे पहले तो यूरोप को लोकेट कर लेते हैं। Follow this laser point here. तो ये है Russia, as you can see ये येलो वाला जो पोर्शन है दिस इज रशिया हियर, और uh, ये बॉर्डर जो है वो बहुत सारे देशों के साथ शेयर करता है, but we have to focus from here. ये यूक्रेन के साथ इसकी बॉर्डर देख लीजिए आप, एज यू कैन सी। तो ये रशिया की एक बहुत बड़ी वेस्टर्न बॉर्डर जो है वो यूक्रेन के साथ शेयर करता है। फिर इसका ये वाला पोर्शन जो है वो इस पानी के साथ और ब्लैक सी के साथ सटा हुआ है। ये वाला पोर्शन जो है दिस इज यूक्रेन, यूक्रेन का एक पोर्शन था क्रीमिया, अब ये रशिया के कब्जे में है। रशिया की uh, एक प्रकार से रशिया का कंट्रोल इस क्रीमिया वाले पोर्शन पर है। 2014 से ये पोर्शन जो है वो रशिया ने अपने पास कर लिया है। ये रहा यूक्रेन, कीव इसके कैपिटल का नाम है। और ये वाला पोर्शन जो देख रहे हैं यूक्रेन का, ये दूसरा मैप है। तो यूक्रेन का ये वाला जो पोर्शन है इसको कहते हैं दोनबास। दोनबास एरिया में भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं। तो आई होप ये मैप आपको क्लियर हो चुका होगा। अब थोड़े और देश आप देख लीजिए। ये रहा बेलारूस, ये भी काफ़ी चर्चा में था, माइग्रेशन को लेकर चर्चा में था, रेफ्यूजीज़ को लेकर चर्चा में था बेलारूस। यह है पोलैंड, पोलैंड यूक्रेन के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है और बेलारूस के साथ भी बॉर्डर शेयर करता है। और बेलारूस जो देश है ये रशिया का एक बहुत ही अच्छा दोस्त है। यूक्रेन जो है ये नेटो का पार्ट है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, और इसका हेड या फिर अम्ब्रेला किसकी है ये, या आप समझ लीजिए कि यूएस के द्वारा ही चलाया जाता एक ग्रुप है नेटो, यूएसए इसका एक प्रकार का हेड है। And I am sure you all are aware कि यूएसए और रशिया जो हैं ये एक दूसरे एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं, आर्च राइवल्स हैं। तो ये हो गई आपके लिए कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन।
अब यूक्रेन की बॉर्डर पर बहुत सारे रशियन ट्रूप्स को डिप्लॉय किया गया है। यहाँ पर कई बार एक दूसरे के साथ वायोलेंस के भी न्यूज़ हमें नज़र आते हैं। और अब ये जो डोनबास रीजन मैंने आपको दिखाया, यहाँ पर जो रेबल्स हैं, जो रशिया जिनको सपोर्ट करता है, उनके और यूक्रेनियन आर्मी के बीच में भी कुछ हमें इश्यूज देखने को मिले हैं। तो ये कुछ ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि ये दोनों देशों के बीच में एक प्रॉपर वो जैसी सिचुएशन हो सकती है, कि युद्ध जैसी सिचुएशन यहाँ पर कभी भी हो सकती है और ये दुनिया के लिए एक चिंता का विषय है। भारत जैसे देश के लिए की बात करें तो अभी सरकार ने एक्साइज ड्यूटी कम की और पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस कम की। अगर यहाँ पर वॉर लाइक सिचुएशन होगी तो पेट्रोल और डीजल की प्राइस जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, ग्लोबल सप्लाई इफेक्ट होगी, फिर जो सामान हम यूरोप में बेचते हैं, दूसरे देशों में बेचते हैं, इसके ऊपर इम्पैक्ट आएगी। इसके अलावा भारत की इकोनॉमी के ऊपर इम्पैक्ट आएगी क्योंकि इन्फ्लेशन बढ़ेगा, महंगाई बढ़ेगी और हमारे बिजनेसेस जो चीज़ें प्रोड्यूस कर रहे हैं उसके ऊपर इम्पैक्ट होगी। तो युद्ध किसी और जगह पर होगा, लेकिन इसकी डायरेक्ट इनडायरेक्ट इम्पैक्ट हमारे देश के ऊपर भी हमें देखने को मिलेगी और ये पूरी दुनिया के लिए चिंता का विषय डेफिनेटली है। अब बात करते हैं कुछ दूसरी डिटेल्स के बारे में। This time, however, the more emphatic Russian moves appears to be part of a larger strategy of force projection across Russia's western perimeter from Baltic Sea to Black Sea. Russia जो है ये बाल्टिक सी से लेकर ब्लैक सी तक, ये बाल्टिक से लेकर ब्लैक सी तक एक प्रोजेक्शन करना चाहता है, एक अपनी ताकत दिखाना चाहता है। रशिया को ये पता है कि यूएसए जो है वो फ़िलहाल अफ़गानिस्तान से अभी भी निकला है, वहाँ पर एक बहुत बड़ी हार का सामना भी करना पड़ा, राइट, वहाँ से विड्रोवल की उनकी आर्मीज़ को। और चाइना के नज़दीक में जो ईस्ट एशिया वाला पोर्शन है तो वहाँ पर भी यूएसए जो है वो एंगेज्ड है, वो थोड़ा बिजी है इन सारी चीज़ों को लेकर, ताइवान को लेकर और नॉर्थ कोरिया को लेकर और फिर इंडो पैसिफिक को लेकर, साउथ चाइना सी को लेकर यूएसए यहाँ पर बिजी है। तो this is the right time कि यूएसए कहीं और जगह पर बिजी है, तो दिस इज़ राइट टाइम कि आप अपने पड़ोस के या फिर अपने बैकयार्ड में कुछ ऐसी चीज़ें करें जिससे आप साबित कर सकें कि आप एक बहुत ही ताकतवर देश हैं, या फिर इस रीजन में अगर आप यूएसए या फिर वेस्टर्न पावर्स कुछ करने की कोशिश करेंगे तो रशिया क्लियरली बताना चाहता है, एक सिग्नल देना चाहता है कि यहाँ का राजा हम हैं, you know like that. Russia ने कुछ अपने बॉम्बर्स यानी कि जो ऐसे फाइटर जेट्स हैं और जो बड़े एयरक्राफ्ट्स हैं वो पोलैंड की बॉर्डर के नज़दीक रख दिए हैं। और जैसे मैंने आपको बताया बेलारूस एक रशिया का मित्र देश है, तो बेलारूस में अभी बेलारूस और पोलैंड की बॉर्डर के ऊपर एक माइग्रेशन क्राइसिस हुई और इसको लेकर फिर यूरोपियन यूनियन ने बेलारूस के ऊपर कुछ सैंक्शंस भी लगाए और रशिया ने ब्लैक सी जो है यहाँ पर ब्लैक सी में कुछ अपनी वॉरशिप्स भी रख दी है ताकि यूएसए की वॉरशिप्स जो हैं वो यहाँ पर ना आ पाए। We are talking about this region here, ये ब्लैक सी है। मैं इसको और जूम करके दिखा दूँ तो this is the Black Sea here. ये क्रीमिया वाला पोर्शन है, as you can see this is Sea of Azov और दिस इज ब्लैक सी। तो यहाँ पर कुछ रशियन वॉरशिप्स रखी गई है ताकि यूएसए की वॉरशिप्स यहाँ पर पेनिट्रेट ना कर सके, अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड यहाँ पर ना कर सके। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं। और मिन्स्क टू, मिन्स्क टू नाम का एक पीस एग्रीमेंट हुआ था 2015 में, ये जो 2014 में क्रीमिया वाला पोर्शन हड़प लिया, उसके बाद चीज़ें काफ़ी तनाव भरी थी इस रीजन में। तो फ्रांस और जर्मनी ने रशिया और यूक्रेन के साथ मिलकर फिर एक एग्रीमेंट किया और इस एग्रीमेंट में यह तय किया गया कि यूक्रेन जो है वो अपने कुछ पोर्शंस में कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स करेगा, वहाँ के लोगों को थोड़े ज़्यादा पावर्स दिए जाएंगे, पावर जो सेंट्रलाइज्ड है तो उसको डिसेंट्रलाइज्ड किया जाएगा। और रशिया ये चाहता है कि अगर वहाँ के लोगों को कुछ पावर्स मिलेंगे तो फिर रशियन रेबल्स जो हैं उनके माध्यम से रशिया जो है वो इस एरिया में अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड रख पाएगा। यूक्रेन को, यूक्रेन ने ये मिन्स्क टू एग्रीमेंट जो है वो साइन किया था, लेकिन फिर यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने इन सारे एग्रीमेंट्स को इम्प्लीमेंट नहीं किया। इम्प्लीमेंट नहीं किया तो रशिया इससे नाराज़ हो गया और रशिया नाराज़ हो गया तो उसके बाद फिर से ये सारी सिचुएशन हमें देखने को मिल रही है, ये कॉन्फ्लिक्ट जैसी सिचुएशन। तो आई होप चीज़ें क्लियर हो गई होगी आपको। इसका प्रैक्टिकल सॉल्यूशन एक ही है कि जो मिन्स्क पीस एग्रीमेंट है इसको इम्प्लीमेंट किया जाए और कुछ सॉल्यूशन ढूंढे जाए। जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको यहाँ पर कुछ सॉल्यूशंस निकालने पड़ेंगे, वरना ये रीजन जो है वो कभी भी स्टेट ऑफ वॉर में आ सकता है। Moving on to third topic, ये चाइना के साथ जुड़ा हुआ टॉपिक है। अब इसका टाइटल देख लीजिए, keeping a close eye on China's nuclear capabilities. हाल ही में जो बाइडन साहब और शी जिनपिंग साहब के बीच में एक वर्चुअल मीटिंग हुई और ये बताया जाता है कि इस वर्चुअल मीटिंग में दोनों देशों ने ये तय किया है कि आने वाले समय में एक न्यूक्लियर टॉक्स होगी। न्यूक्लियर टॉक्स में दोनों देश जो हैं वो न्यूक्लियर वेपन्स को कम करने की बात करेंगे और ख़ास करके चाइना की बात करें तो China military power report release किया गया बाय पेंटागन और इस रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना जो पीआरसी है, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना यानी कि चाइना जो देश है, इस चाइना ने अपनी मिलिट्री पावर को काफ़ी हद तक एक्सपांड करने की एक प्रोसेस स्टार्ट कर दी है। इसमें चार स्पेसिफिक चीज़ें हैं। एक तो है quantitative strength, we are talking about nuclear weapons, फिर एटॉमिक यील्ड, डिलीवरी कैपेबिलिटीज और पोस्चर।
क्वांटिटी वाइज और क्वालिटी वाइज चाइना ने अपने न्यूक्लियर वेपन्स को काफ़ी अपग्रेड किया है। क्वांटिटी भी बढ़ाई है और क्वालिटी भी बढ़ाई है। अभी तक चाइना के कुछ 200 जितने न्यूक्लियर वॉरहेड्स थे, न्यूक्लियर वेपन्स थे, अब चाइना इनको बढ़ाकर 700 तक पहुंचा देगा बाय 2027। तो दैट मीन्स अभी जो कैपेसिटी है उससे लगभग साढ़े तीन गुना ज़्यादा चाइना अपने वेपन की स्ट्रेंथ को बढ़ाएगा। और इसमें लो यील्ड वेपन्स है। लो यील्ड वेपन्स जो हैं वो नॉर्मल जो कन्वेंशनल वॉर है जिसमें आपकी टैंक्स हैं, आपकी आर्टिलरीज हैं, आपकी जो फौज हैं, उसके ऊपर ये वेपन्स लॉन्च किए जा सकते हैं। इसके अलावा चाइना ने कुछ दूसरे ऐसे अपनी न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ है, जैसे कि एक लोपनूर नाम की न्यूक्लियर फैसिलिटी, आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि लोपनूर न्यूक्लियर फैसिलिटी किस देश की है, तो रिमेंबर दिस इज़ चाइना. आपको मैच द फॉलोइंग में ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि आपको यहाँ पर देश के नाम दिए गए जैसे कि चाइना, फिर ईरान, राइट, इंडिया मे बी, और यहाँ पर कुछ ऐसे लोपनूर और दूसरे नाम दिए जाएंगे और फिर आपको पता मीन्स आपको राइट ऑप्शन सेलेक्ट करना है कि कौन सा ऑप्शन राइट है। तो लोपनूर इज इन चाइना. तो लोपनूर में जब इंटरनेशनल मॉनिटरिंग सिस्टम वहाँ पर बेसिकली देखना चाहते थे कि आपकी लोपनूर फैसिलिटी में क्या क्या चीज़ें हैं, तो चाइना ने यहाँ पर परमिशन देने से मना कर दिया। और ये जो comprehensive test ban treaty organisation है CTBTO, इसके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसका यहाँ पर क्लियरली उल्लंघन किया गया, उसको रिजेक्ट किया गया बाय चाइना। तो चाइना का पोस्चर, जो पोस्चर है वो भी काफ़ी एग्रेसिव है। दूसरी चीज़, चाइना ने कुछ अपने वेपन्स जो हैं वो बलिस्टिक मिसाइल्स में भी ऐड किया है। इसमें inter inter intermediate range ballistic missiles IRBM, फिर ट्रांसपोर्टर इरेक्टर लॉन्चर्स, ऐसी कुछ चीज़ों में भी जो होता है ना एक ट्रक जैसा, जैसे S-400 मैंने आपको दिखाया था कि एक ट्रक के पीछे कुछ मिसाइल्स लगी हुई होती हैं, तो ऐसी कुछ सिस्टम्स में भी चाइना ने न्यूक्लियर वॉरहेड्स ऐड किए हैं। फिर सबमरीन्स में भी उन्होंने J L two submarine launched ballistic missiles भी चाइना ने डिप्लॉय की हैं। फिर चाइना की वैसे तो नो फर्स्ट यूज़ पॉलिसी है as far as nuclear weapons are concern, लेकिन चाइना ये भी कहता है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो हम स्ट्राइक भी कर देंगे। अगर हमें लगा कि भाई आप हमारे ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स लॉन्च कर सकते हैं तो हम भी आपके ऊपर न्यूक्लियर वेपन्स लॉन्च कर देंगे। और इसमें अभी जो 200 जितने न्यूक्लियर वेपन्स है उसमें से 100 जितने तो उन्होंने यूएसए के सामने रखे हैं। अब चाइना अपनी क्वालिटी और क्वांटिटी बढ़ा रहा है न्यूक्लियर वेपन्स की, तो इसकी इम्पैक्ट भारत के ऊपर होगी, क्योंकि भारत को फिर अपना क्वांटिटेटिव बैलेंस भी मेंटेन करना पड़ेगा। अगर भारत के पास 50 न्यूक्लियर वेपन्स है और यूएस चाइना के भारत के पास 50 है और चाइना के पास 200 है, तो भारत को भी 200 बढ़ाने पड़ेंगे। और 2027 तक अगर चाइना 700 जितने वेपन्स कर देगा तो फिर भारत को तो कितना बड़ा जंप लगाना पड़ेगा, राइट। इसके साथ उन्होंने अपनी जो सबमरीन्स हैं, सबमरीन्स में भी type O nine four Jin class S S B N nuclear powered ballistic missile submarines जो हैं तो इनकी फ्लीट भी बढ़ाई है, यानी कि इनकी क्वांटिटी भी बढ़ाई है, और बे ऑफ बंगाल रीजन में और इंडियन ओशन रीजन में चाइना ने कुछ सर्वेस भी किए हैं कि कहाँ कहाँ पर न्यूक्लियर वेपन या फिर इनको डिप्लॉय किया जा सकता है। तो ये भारत के लिए एक डेफिनेटली बड़ा चिंता का विषय है। तो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करते हैं। This is the meat of the matter. हाल ही में गुजरात में कुछ ऐसी सिविक बॉडीज़ हैं जैसे कि वडोदरा, फिर है राजकोट। राजकोट मेरा शहर है, यानी कि मैं यहाँ पर रहता हूँ। भावनगर, जूनागढ़, ये कुछ सिविक बॉडीज़ हैं जिसमें एक लंबे समय से बीजेपी रूल्ड सिविक बॉडीज़ हैं। और यहाँ की सिविक बॉडीज़ ने क्या किया पता है? उन्होंने ये कहा कि जो नॉन वेजिटेरियन फूड वेंडर्स हैं, जो हॉकर्स हैं, जो रास्तों पर जो छोटी छोटी जो कहते हैं ना लारियाँ होती हैं, तो ऐसी अगर जगह मीन्स ऐसी कोई स्ट्रीट फूड वेंडर्स हैं, हॉकर्स हैं, तो इनको नॉन वेज की अपनी जो ऐसी छोटी छोटी जो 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 स्टॉल्स हैं, इन स्टॉल्स को उनको हटा देना है, क्योंकि इन स्टॉल्स की वजह से लोगों की धार्मिक आस्थाओं को ठेस पहुंच रही है। ऐसा तय किया वडोदरा, राजकोट, भावनगर और जूनागढ़ की सिविक बॉडीज़ ने। अब गुजरात की बात करें तो गुजरात की पॉपुलेशन में 15 परसेंट शेड्यूल ट्राइब्स हैं, 10 परसेंट मुस्लिम्स हैं, 7.5 परसेंट शेड्यूल कास्ट हैं और अदर बैकवर्ड क्लासेस की बात करें तो लगभग 50 परसेंट जितनी पॉपुलेशन है। गुजरात में जैन कम्युनिटी के भी लोग हैं, वैष्णव धर्म को भी फॉलो करने वाले लोग हैं। जैन्स और वैष्णव्स जो हैं वो, और स्वामी नारायण संप्रदाय को फॉलो करने वाले लोग जो हैं वो ना तो नॉनवेज खाते हैं, ना तो लिकर कंज्यूम करते हैं, ना तो वो ऑनियन कंज्यूम करते हैं, ना तो वो गार्लिक कंज्यूम करते हैं, और ये उनकी आस्था का विषय है। अब शायद आपको अच्छा लगे बुरा लगे, लेकिन ये उनकी पर्सनल चॉइस है। इन द सेम वे ये जो S T, S C, Muslims, O B Cs, तो इस ये पॉपुलेशन में ऐसी कोई ख़ास मान्यता नहीं है कि आप एग्स खाएं ना खाएं, आप मीट खाएं ना खाएं, ये उनकी पर्सनल चॉइस है। तो एक तरफ देखा जाए तो ये ग्रुप भी सही है कि वो नॉनवेज कंज्यूम करते हैं, दूसरी तरफ कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं जो नॉनवेज कंज्यूम नहीं करते हैं, तो वो उनकी चॉइस है। संविधान में कहीं पर नहीं लिखा गया है कि भारत का नागरिक वेजिटेरियन ही होना चाहिए। और हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बहुत सारे डॉक्टर्स कहते हैं कि आपको वेज फूड ही खाना चाहिए, कुछ डॉक्टर्स कहते हैं कि आपको नॉन वेज फूड खाना चाहिए। और नेचुरली अगर बात करें, नेचर की बात करें, तो ह्यूमन बीइंग्स शाकाहारी नहीं है, ह्यूमन बीइंग्स मांसाहारी नहीं है, वी आर मिक्स में है, you know, हम कार्निवोरस भी नहीं है, हम ओमनीवोरस हैं, हम हर्बीवोरस भी नहीं है, हम ओमनी यानी कि हम वेज और नॉन वेज फूड दोनों चीज़ें हमारा बॉडी जो है वो कंज्यूम कर सकता है। ये कुछ अलग अलग पॉइंट्स आपके सामने रख रहा हूँ। अगर आप वेज हैं, वेज फूड कंज्यूम करते हैं, नॉन वेज करते हैं, या फिर आप ओमनीवोरस हैं, तो that's again totally your choice. कई लोग ये कहते हैं कि गुजरात में महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था, इसलिए गुजरात में लिकर जो है उसका बैन है। वैष्णव धर्म, जैन धर्म और स्वामीनारायण धर्म के लोग काफ़ी ज़्यादा हैं यहाँ पर। <coughs> इसकी वजह से भी बहुत सारे लोग जो हैं वो नॉन वेज, लिकर इन सारी चीज़ों को कंज्यूम नहीं करते हैं या फिर इनको पाप के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, ये भी उनकी चॉइस है। लेकिन क्या गुजरात के सभी लोग टी टोटलर्स हैं? टी टोटलर्स का मतलब ये होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो कभी भी लिकर को कंज्यूम नहीं करता है। रियलिटी यह है कि गुजरात में लिकर बैन तो है, अल्कोहल इज प्रोहिबिटेड, लेकिन अल्कोहल इलीगली बहुत ज़्यादा मात्रा में मिल जाता है। I am sure हम सब जो जितने गुजरात के स्टूडेंट्स हैं, you know what I am saying, isn't it? आपको पता है कि इलीगली लिकर जो है वो यहाँ पर ईजिली मिल जाता है। बहुत सारे ऐसे लोग जिनका काम है कि लिकर यहाँ पर ना मिले, I am talking about police, तो बहुत सारे ऐसे, आई एम नॉट सेइंग सभी पुलिस वाले, आई एम सेइंग कि बहुत सारे ऐसे पुलिस वाले हैं जो लिकर को कंज्यूम करते हैं, लेकिन यही पुलिस वाले जो हैं अगर आपको लिकर पीता हुआ देख लिया तो आपके ऊपर केस लगा देंगे या फिर पैसे, ये चीज़ें भी होती हैं। ये भी डार्क रियलिटी, और सिर्फ ये गुजरात की कहानी नहीं है, दूसरे राज्यों में भी यही सिचुएशन है। You'll be surprised to know कि American companies like Pizza Hut जैसी कंपनीज ने एक्सक्लूसिव वेजिटेरियन रेस्टोरेंट्स खोले हैं अहमदाबाद में। राजकोट में जो पिज़्ज़ा हट है वो भी प्योर वेजिटेरियन है, वहाँ पर आपको नॉन वेज पिज़्ज़ाज नहीं मिलते हैं। संजीव कपूर साहब एक बहुत ही फेमस सेलिब्रिटी शेफ हैं, तो उन्होंने भी अहमदाबाद में 2009 में एक ऑल वेजिटेरियन रेस्टोरेंट जो है वो खोला था। अब उनके बिजनेस का मॉडल रहेगा कि उनको वेजिटेरियन पब्लिक को कैटर करना है, तो वो बिजनेस का मॉडल है। अच्छी बात यह है कि गुजरात के जो बीजेपी के चीफ हैं सी आर पाटिल, उन्होंने ये कहा कि selling non vegetarian food is not illegal, कि इनके इनके ऊपर बैन नहीं लगाया जा सकता। उन्होंने सभी मेयर्स जो हैं सिटी के उनको भी डायरेक्शन दी है कि आप इनको परेशान ना करें। गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल साहब ने यह कहा है कि राज्य सर या जो सरकार है इसका ये कोई कंसर्न नहीं है, सरकार ये नहीं देख रही कि आप वेज खा रहे हैं नॉन वेज खा रहे हैं, आप क्या खा रहे हैं, सरकार का ये विषय नहीं है। एज फार एज जहाँ पर ये खाने पीने की चीज़ें मिल रही है वो हाइजीनिक फूड होने चाहिए और रास्ते ट्रैफिक और इन सारी चीज़ों को अगर ये परेशान नहीं करते हैं तो फिर इनको अधिकार है कि वो अपना बिजनेस करें।
तो ऐसी सिचुएशन है। मैं कुछ प्रश्न आपके सामने रखना चाहता हूँ। देखिए, ज़्यादातर लोग ये बिलीव करते हैं, अब ये उनकी बिलीव सही है गलत है वो उनका विषय है। मैं तो एक प्रश्न आपको पूछ रहा हूँ कि अगर मैं वेजिटेरियन फूड खाऊं तो मैं अच्छा व्यक्ति, और अगर मैं नॉनवेज फूड खाऊं तो मैं गलत व्यक्ति, ऐसा कहाँ पर लिखा है? दूसरी चीज़, क्यों ऐसा होता है कि वेजिटेरियन खाने वाले लोग जो हैं वो नॉनवेज वालों को ऐसी नज़र से देखते हैं कि भाई आप ऐसे हैं, और उनको सलाह देते हैं कि आप नॉनवेज कंज्यूम ना करें? ये भी एक प्रश्न है। एक और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ये भी है कि हम जो दवाई कंज्यूम करते हैं, जो मेडिसिन्स हैं, तो बहुत सारी मेडिसिन्स जो हैं उसमें एनिमल, ख़ास करके मछलियों का उपयोग किया जाता है दवाई बनाने के लिए, तो फिर तो हमें दवाई भी कंज्यूम नहीं करनी चाहिए। एक और प्रश्न ये भी उठता है कि जो हम हमारी लग्जरियस कार हैं जो ख़रीदने के लिए जाते हैं लोग, तो वहाँ पर कहते हैं कि हमें गुड क्वालिटी का लेदर चाहिए, तो वो लेदर से कहाँ आ रहा है? आपके शूज़ जो हैं उसमें से भी लेदर हैं, और तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। We can go on and on, लेकिन वी हैव टू थिंक, हमें ये समझना चाहिए। आई थिंक मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि लोगों को जो खाना है वो उनकी चॉइस है। हाँ, अगर आप किसी मंदिर जो एक है और उसके बाहर ऐसी बातें कर रहे हैं या फिर ये खाना पीना खा रहे हैं वहाँ पर, तो दैट इज़ नॉट राइट, वो किसी के सेंटिमेंट्स हर्ट होंगे। तो we have to create space, हमें एक दूसरे को स्पेस देनी पड़ेगी। जो वेज खा रहे हैं वो उनकी चॉइस, जो नॉन वेज खाए वो उनकी चॉइस, जो अल्कोहल पिए वो उनकी चॉइस, ना पिए वो उनकी चॉइस। अगर लीगल है तो वो पिए, इलीगल है तो ना पिए, राइट। ये सारी चीज़ें हमें सीखनी पड़ेगी। We have to think as a mature citizen, as sensible citizen. Moving on to financial news, कुछ बैंक्स हैं जैसे कि H D F C, Axis, I C I C I banks ने अपने कस्टमर्स को इन्फॉर्म किया है कि जिन कस्टमर्स ने क्रिप्टो एसेट्स में पैसा इन्वेस्ट किया तो उन्होंने उनको एक प्रकार की वार्निंग तो नहीं, लेकिन उनको एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की है कि भाई ये एक मार्केट जो है इसमें फ्लक्चुएशन काफ़ी ज़्यादा होता है, उतार चढ़ाव बहुत ही बड़े होते हैं, तो आप सोच संभाल सोच संभाल कर पैसे इसमें इन्वेस्ट कीजिएगा। इंडिया और यूएसए के बीच में ट्रेड पॉलिसी फोरम की एक मीटिंग होगी और जो वहाँ के ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव हैं कैथरीन ताई, तो वो भारत की यात्रा पर टाई कैथरीन टाई भारत की यात्रा पर आने वाले हैं। दो दिनों की उनकी विजिट आज से स्टार्ट हो जाएगी। और भारत ने फाइनेंशियल ईयर 2021 में यूएसए को 51.6 बिलियन डॉलर की चीज़ें बेची, हमने उनसे 28.8 बिलियन की चीज़ें ख़रीदी, इंपोर्ट किया। और दोनों देश एक दूसरे के रिलेशनशिप को, ट्रेड रिलेशनशिप को एक्सपांड करना चाहते हैं। यूएसए चाहता है कि वहाँ की चेरीज़, अल्फ़ा अल्फ़ा, पोर्क, ये सारी चीज़ें भारत में बेचे। भारत चाहता, वो यूएसए ये भी चाहता है कि डेयरी एक्सपोर्ट सर्टिफिकेट जो एग्रीड किया गया था 2022 को, उसको भारत एक्सेप्ट करे। भारत चाहता है कि हम उनको मैंगोज, ग्रेप्स, पोमोग्रेनेट्स और दूसरी ऐसी बोवाइन मीट की आइटम्स जो हैं वो यूएसए में बेच पाए। तो अब देखते हैं आगे इसमें क्या होता है। ये है कुछ इंपॉर्टेंट हेडलाइंस आपके लिए। जो प्रश्न पूछा था उसका आंसर है गुरु नानक देव। एक नया प्रश्न आपकी स्क्रीन के ऊपर है। I will see you tomorrow. Till then enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।